Hello everyone, welcome to my new video. सबको जय श्री राम। तो आज हम बात करने वाले हैं कि क्या अगर हम bpp University से अपनी बैचलर या मास्टर डिग्री कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद हमें psw मिलता है या फिर नहीं मिलता, या फिर हम uk की किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अपनी डिग्री कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद हम psw के लिए एलिजिबल होते हैं या फिर नहीं। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को कर दें लाइक। तो बहुत सारे स्टूडेंट मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहे थे और बोल रहे थे कि हमारा एजेंट ऐसे बोल रहा है कि अगर आप bpp University में एडमिशन लेकर जाओगे तो आपको डिग्री कंप्लीट होने के बाद psw नहीं मिलेगा। तो सही बताऊं तो आपका एजेंट बिल्कुल झूठ बोल रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। psw के लिए ये मैटर नहीं करता कि आपकी यूनिवर्सिटी पब्लिक है या फिर प्राइवेट है। मैटर ये करता है कि आपकी यूनिवर्सिटी uk होम ऑफिस के साथ रजिस्टर होनी चाहिए टायर 4 स्पॉन्सर के लिए। अगर आपकी यूनिवर्सिटी रजिस्टर है तो आप psw के लिए एलिजिबल होते हो। और दूसरी बात ये कि जितनी आपकी कोर्स की ड्यूरेशन होती है उतने ड्यूरेशन में आपको डिग्री कंप्लीट करनी होती है, तब आप psw के लिए एलिजिबल हो, होते हैं। अगर आप psw के सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं तो आपको psw मिल जाता है, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि एजेंट ऐसा क्यों बोलता है। तो एजेंट ऐसा इसलिए बोलता है क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटी की फ़ीस होती है कम और पब्लिक यूनिवर्सिटी की फ़ीस होती है ज़्यादा। अगर आप ज़्यादा फीस भर के आते हो तो एजेंट को ज़्यादा कमीशन मिल-, मिलता है, अगर आप कम फीस भर के आते हो तो एजेंट को कम कमीशन मिलता है। अगर आप, आपकी डिग्री 3 साल की है तो अगर आप 3 साल फीस भरोगे तो एजेंट को 3 साल कमीशन मिलेगा। तो उम्मीद आपको पता चल गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब।